स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आज की इस न्यू वीडियो में। जितने भी प्यारे स्टूडेंट यूपी बोर्ड कक्षा 12 के हैं और बोर्ड एग्जाम 24 मार्च को देने वाले हैं, तो ये वीडियो उन लोगों के लिए काफ़ी बेहद इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की इस वीडियो में 10 नंबर कोई नहीं रोकेगा। क्लियर है, क्योंकि आज की इस वीडियो में बहुविकल्पी तिरानवे ऐसे क्वेश्चन सेलेक्ट किए गए हैं। काफ़ी एनालिसिस के बाद, काफ़ी सर्च के बाद ये तिरानवे क्वेश्चन को सेट किया गया है कि आपको कहीं भी खोजना नहीं है कि सर बताइए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट तिरानवे क्वेश्चन मैं लाया हूँ, इसको आप केवल तैयार करके मात्र आप इसमें देखिए आधे घंटे यानी 45 मिनट देते हैं समय, तो आपको 10 नंबर किसी से भी नहीं पूछना पड़ेगा कि सर बहुविकल्पी बताइए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें काफ़ी एनालिसिस के बाद इस वीडियो को तैयार किया गया है, काफ़ी मेहनत लगा है। तो इस वीडियो को तुरंत लाइक कर दीजिए। और इसमें आपको मैं बता रहा हूँ, ध्यान से बस मेरी बातें को सुनिए। तिरानवे क्वेश्चंस यानी तिरानवे क्वेश्चंस में से आपने कितने क्वेश्चन को मतलब सबमिट करते हैं, कितने क्वेश्चन आपको आ जा रहा है, इस वीडियो में फाइनल में आपको बताना है कि आपने 90 क्वेश्चन किया है कि 88 क्वेश्चन की 80 क्वेश्चन। आप इस वीडियो को बस शुरू से अंत तक देखिए। आपसे रिक्वेस्ट है कि केवल आप तिरानवे क्वेश्चन तैयार करके जाइए, 100% इसी में से पूछा जाएगा। काफ़ी एनालिसिस के बाद तैयारी की जा रही है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको ऑल सब्जेक्ट की तैयारी बेस्ट कराने वाले हैं। बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे कि सर एक ही वीडियो में सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सिलेक्ट कर दीजिए, तो इस वीडियो में हम प्रोवाइड कर रहे हैं। चलिए क्वेश्चन को आपको देखिए, हम यहाँ पर रिवाइज चला रहे हैं ना, ज़्यादा समझाने की दिक्कत नहीं है आपको, बस क्या करना है कि रिवाइज करा रहे हैं, जल्दी जल्दी क्वेश्चन का आंसर भी रिपीट करेंगे, बस आपको मिलाते चलना है कि कौन सा क्वेश्चन आपने सही किया। चलिए फर्स्ट नंबर क्वेश्चन स्टार्ट हो चुका है। सबसे पहले नंबर गद्य साहित्य से क्वेश्चन हम बताएंगे आपको 30 क्वेश्चन, यानी कि पहले 33 क्वेश्चन बता देता हूँ, ठीक है। चलिए तो ध्यान से देखिए, गद्य साहित्य से 5 क्वेश्चन जो पेपर में आएगा। पहले नंबर फर्स्ट नंबर कवि वचन सुधा के संपादक थे। जो बच्चे तैयार कर लिए हैं अभी तुरंत रिवीजन भी करिए, क्योंकि हमेशा जब 2-3 बार पढ़ते हैं ना किसी चीज़ को तो दिमाग में सेट हो जाता है। कवि वचन सुधा के संपादक थे, ये क्वेश्चन आप देख लीजिए, यहाँ पर सन डाल दिए हैं, अब सन बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप पढ़ते रहिएगा। कवि वचन सुधा के संपादक कौन थे, तो देख सकते हैं यहाँ पर ख नंबर भारतेंदु हरिश्चंद्र जी, इसका करेक्ट आंसर। जो भी बच्चे इसका आंसर मतलब तैयार किए हैं उनका सबका सही है। आप गिनते जाइए तिरानवे क्वेश्चन में से कितना अटेम्प्ट किए हैं। सेकेंड नंबर कल्पलता निबंध संग्रह है, ये क्वेश्चन देख सकते हैं इतना बार पूछा जा चुका है, और इसका राइट आंसर जो भी बच्चे वासुदेव शरण अग्रवाल बताए हैं उन सभी का सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे यहाँ पे, ध्यान से देखिए थर्ड नंबर आनंद कादम्बिनी पत्रिका का संपादक करते थे। ये क्वेश्चन 2020 में, 19 में और 15-11 में पूछ चुका है। आनंद कादम्बिनी पत्रिका के संपादक कौन किए हैं ये बताइए, क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। जो भी बच्चे बद्री नारायण चौधरी प्रेम घन बता रहे हैं उन सभी का करेक्ट है। ओके, फास्ट रिवीजन चल रहा है क्योंकि पेपर काफ़ी कम समय बचा है। आप तिरानवे क्वेश्चन बस लगा लीजिए, दस नंबर फिक्स होने वाला है। चार नंबर क्वेश्चन, हिंदी प्रदीप के संपादक थे। ये क्वेश्चन देख लीजिए, इतने बार बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है कि हिंदी प्रदीप के संपादक कौन थे। तो इसका करेक्ट आंसर जो भी बच्चे बताना चाहते हैं वो बता भी सकते हैं, बालकृष्ण भट्ट। यानी कि चार नंबर जो क्वेश्चन है इसका correct answer Balkrishna Bhatt. Okay, next question की तरफ चलेंगे, फाइव नंबर। ध्यान से देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, ब्राह्मण पत्रिका के संपादक थे। ब्राह्मण जो पत्रिका है इसके संपादक कौन है? फाइव नंबर का देख लीजिए ऑप्शन फटाफट से, इसका करेक्ट आंसर प्रताप नारायण मिश्र, यानी कि जो ख नंबर है ये हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हुए चलेंगे। यहाँ पर देखिए सिक्स नंबर, आवारा मसीहा नामक जीवनी विधा की रचना के लेखक कौन हैं? ऑप्शन पढ़िए जल्दी से, कमेंट बॉक्स में अपने मन में सोच लीजिए। भारतेंदु की उपेंद्रनाथ, अस की यशपाल की विष्णु प्रभाकर। आवारा मसीहा जो है इसकी कौन है? इसका करेक्ट आंसर विष्णु प्रभाकर जी। ओके, सही है कि गलती अपने आप में एक एक चीज़ को बस देखते चलना है। सेवन नंबर, हिंदी का पहला मौलिक उपन्यास। चलिए हिंदी का पहला मौलिक उपन्यास क्या है? परीक्षा गुरु, गोदान है, गुनाहों का देवता, चित्रलेखा। इसका करेक्ट आंसर जो भी बच्चे बताना चाहते हैं अपने मन में, परीक्षा गुरु जो बता रहे हैं ना सभी का सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, आठ नंबर पे आ चुके हैं, समय ज़्यादा नहीं लेंगे, ठीक है, आपका रिवीजन फास्ट चल रहा है। यहाँ पे देखिए आठ नंबर, क्या भूलूं क्या याद करूं की रचना विधा है, इसमें से कौन सा होगा? संस्मरण, डायरी, आत्मकथा, यात्रा वृत्त। चलिए आठ नंबर क्वेश्चन का रिपीट कर लीजिए, जो भी बच्चे कह रहे हैं कि आत्मकथा होगा उन सबों का सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन चले आए नौ नंबर पे, ध्यान से देखिएगा, स्कंदगुप्त नाटक के लेखक, स्कंदगुप्त जो नाटक है इसके लेखक कौन है? प्रेमचंद्र, लक्ष्मी नारायण मिश्र, जयशंकर प्रसाद, धर्मवीर भारती। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? जयशंकर प्रसाद। जो भी बच्चे कह रहे हैं जयशंकर प्रसाद, उन सभी का सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दसवां नंबर पे आ चुके हैं, क्या कह रहा है कि अपनी खबर किस विधा की रचना है? ये क्वेश्चन 2020 और 15 में पूछ चुका है। अपनी खबर किस विधा की रचना है? इसका करेक्ट आंसर आत्मकथा। जो बच्चे दिया तैयार किए हैं उन सभी का सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलें, यहाँ पे ग्यारह नंबर क्वेश्चन, मेरी असफलताएं किस विधा की रचना है? ये क्वेश्चन 2020 पेपर में 15 13 11 में पूछ चुका है कि मेरी असफलताएं किस विधा की रचना है। इसका करेक्ट आंसर जो भी बच्चे कर रहे हैं आत्मकथा होगा, उन सभी का सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलें, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ चुका है बारह नंबर, कह रहा है कि सरदार पूर्ण सिंह किस युग के लेखक हैं। चलिए ये क्वेश्चन 2020 में, 19 में और 17 में पूछ चुका है। कर, मतलब करेक्ट आंसर बताइएगा, भारतेंदु युग के कि द्विवेदी युग के कि छयवाद युग के, प्रगतिवाद युग। चलिए इसका करेक्ट आंसर जो भी बच्चे कह रहे हैं कि द्विवेदी युग के हैं उन सभी का सही, यानी ख नंबर ऑप्शन सभी का सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, बिना देरी के क्वेश्चन को रिवाइज कर रहे हैं, फास्ट क्विक चल रहा है। यहाँ पे तेरह नंबर, सौ अजान एक सुजन के लेखक कौन है? सौ अजान एक सुजन के लेखक कौन है? ये क्वेश्चन 2020 बोर्ड एग्जाम में पूछा गया था। कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र, प्रताप नारायण मिश्र, श्याम सुंदर दास, बालकृष्ण भट्ट। चलिए जितने भी बच्चे तेरह नंबर क्वेश्चन का आंसर करना चाहते हैं बता सकते हैं, बालकृष्ण भट्ट जो बता रहे हैं ना उन सभी का सही है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। यहाँ पे आपके चौदह नंबर, दीप जले शंख बजे विधा है, किस प्रकार की विधा है? यहाँ पे रेख-, रेखा चित्र, ललित निबंध, यात्रा वृत्त, संस्मरण, यानी कि जिस भी बच्चे का अगर आ रहा है कि संस्मरण है उन सभी का सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। यहाँ पे आपके पास आ चुका है फिफ्टी नंबर क्वेश्चन, भाषा और आधुनिकता के लेखक कौन है? ये क्वेश्चन 2020 में पूछा गया था। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी की doctor Vasudev Sharan Agarwal, doctor A P J Abdul Kalam, Proji Sundar Reddy. देखिए इसका करेक्ट आंसर जो भी बच्चे अगर बता रहे हैं कि प्रोजी सुंदर रेड्डी होगा उन सभी का सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ चुका है सोलह नंबर, कुटज निबंध संग्रह के लेखक कौन है? कुटज जो निबंध है इसके संग्रह के लेखक कौन है? ये क्वेश्चन 2020 और 19 में पूछा गया था। तो चलिए इसका करेक्ट आंसर बताइए। आचार्य हज-, रामचंद्र शुक्ल, बालकृष्ण भट्ट, हजारी प्रसाद द्विवेदी, राजा, राजा लक्ष्मण सिंह। इसका करेक्ट आंसर जो बच्चे बता रहे हैं कि हजारी प्रसाद द्विवेदी होगा उन सभी का सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पे आ, आपका आ चुका है सत्रह नंबर क्वेश्चन। यहाँ पे क्या लिखा है कि इंदुमती कहानी के लेखक कौन है? ये क्वेश्चन 2019 में पूछा गया था। वृंदालाल वर्मा जी, किशोरीलाल गोस्वामी जी, अज्ञेय जी के प्रेमचंद्र। जो भी बच्चे अगर कह रहे हैं कि इसका किशोरीलाल गोस्वामी होगा उन सभी का सही है, करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। यहाँ पे अठारह नंबर, ध्यान से देखिए, वासुदेव शरण अग्रवाल द्वारा लिखित कृति है। ये क्वेश्चन 2020 में पूछा गया था। पुनर्नवा, पृथ्वीपुत्र, आलोक पर्व, धरती के फूल। तो इसका करेक्ट आंसर जो भी बच्चे को मालूम है कि हाँ पृथ्वी पुत्र होगा, यानी कि यहाँ पे मैं बता दूँ पृथ्वी पुत्र यानी कि ख नंबर, उन सभी का सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन उन्नीस नंबर, ध्यान से देखिएगा, प्रोजी सुंदर रेड्डी लेखक है किसका? ये क्वेश्चन 2020 में पूछा गया था कि प्रोजी सुंदर रेड्डी जो लेखक हैं किसका है? तो इसका करेक्ट आंसर जो भी बच्चे करें कि मेरे विचार उन सभी का सही है, मेरे विचार उन सभी का करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। यहाँ पे देखिए बीस नंबर क्वेश्चन, यशपाल कृति सिंहावलोकन रचना विधा है, 2020 में पूछा गया था। यशपाल कृति सिंहावलोकन रचना विधा है आत्मकथा के, रेखाचित्र के, संस्मरण के, कहानी के। तो इसका करेक्ट आंसर जो भी बच्चे करें कि आत्मकथा क नंबर उन सभी का राइट है। ठीक है, तैयारी जबरदस्त करते रहिए, समय आज बस बचा है। इक्कीस नंबर देखिए, निराला की साहित्य साधना के लेखक कौन है? ये क्वेश्चन 2020 में पूछा गया था। सूर्यकांत त्रिपाठी, महादेवी वर्मा, कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर, डॉक्टर रामविलास शर्मा जी। इसका 21 नंबर क्वेश्चन का जो भी बच्चे कह रहे हैं कि इसका डॉक्टर रामविलास शर्मा होगा, उन सभी का करेक्ट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन चला जाए, ध्यान से देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ चुका है 22 नंबर क्वेश्चन कि आलोचनात्मक कृति साहित्य सहचर के लेखक कौन? ये क्वेश्चन 2020 में पूछा गया था। इसका करेक्ट आंसर रामचंद्र शुक्ल होगा, श्याम सुंदर दास के हजारी प्रसाद द्विवेदी, हरिशंकर परसाई। 22 नंबर क्वेश्चन का जितने भी बच्चे करेंगे हजारी प्रसाद द्विवेदी यानी ग नंबर ऑप्शन, उन सभी का करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, आप चलते हैं तेईस नंबर। तेईस नंबर क्वेश्चन पे आ चुके हैं। बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन द्वारा संपादित पत्रिका कौन सी है? 2020 में पूछा गया। आनंद कादम्बिनी, दिन दिनमान, साप्ताहिक हिंदुस्तान, आजकल। इसका करेक्ट आंसर जो भी बच्चे करें क नंबर, तेईस का क नंबर यानी आनंद कादम्बिनी, उन सभी का करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन चलें, ध्यान से देखिएगा। चौबीस नंबर, ध्रुव स्वामिनी नाटक के लेखक कौन है? ये क्वेश्चन 2020 में पूछा गया था। राम कुमार वर्मा, जयशंकर प्रसाद, बालकृष्ण भट्ट, महावीर प्रसाद द्विवेदी। तो चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन का जितने बच्चे कह रहे हैं कि जयशंकर प्रसाद जी का है, उन सभी का करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। पच्चीस नंबर, अशोक के फूल निबंध के लेखक कौन है? ये क्वेश्चन 2020 में पूछा गया। हजारी प्रसाद द्विवेदी जिन भी बच्चे बता रहे हैं यानी कि ख नंबर, उन सभी का करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन चलें, ध्यान से देखिएगा। छब्बीस नंबर क्वेश्चन आपके पास आ चुका है, बताइएगा जवाब सही सही। प्रेमचंद्र की कहानी का नाम बताना इसमें। ये क्वेश्चन 2020 में पूछा गया था कि प्रेमचंद्र की कहानी का नाम क्या है? कफन है, गुंडा है, रोज है, चीफ की दावत है। तो जो भी बच्चे करें गुंडा है, सबका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें, चलिए ध्यान से देखिएगा। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन पे आ चुके हैं। विद्या निवास मिश्र निबंधकार हैं। ये क्वेश्चन 2020 में पूछा गया क्वेश्चन था। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन जो भी बच्चे कह रहे हैं कि ललित निबंध के हैं, उन सभी का करेक्ट हो जाएगा। ओके, ललित निबंध, ओके, सभी का सही हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन पे आ चुके हैं। अट्ठाईस नंबर, हरिशंकर परसाई की जैसे उनके दिन फिरे किस विधा की रचना है? ये क्वेश्चन 2020 में पूछा गया क्वेश्चन था। उपन्यास का, कहानी का, निबंध का, यहाँ पे नाटक का। जो भी बच्चे कह रहे हैं कि कहानी का है, कहानी का, उन सभी का करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ चुका है उनतीस नंबर। ध्यान दीजिएगा, जो भी बच्चे अभी तक वीडियो को लाइक नहीं है, बहुत ही इसको हार्ड वर्क के साथ बनाया गया है, आप लोग प्लीज़ एक लाइक कीजिए, शेयर भी कर देना अन्य बच्चों में, और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इंग्लिश का अभी तैयारी कराएंगे, केमिस्ट्री का, फिजिक्स का, जो बायो का, मैथ का, सबका यहाँ पे रेडी एक्चुअल में आपको 95 अचीव कराना है। उनतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, द्विवेदी युग के लेखक कौन है? ये क्वेश्चन 2020 में रिपीट किया गया है। द्विवेदी युग के सदल मिश्र, मोहन राकेश, सरदार पूर्ण सिंह अगेजी। चलिए इसका करेक्ट आंसर जो बच्चे कह रहे हैं कि होगा इसका ग नंबर, यहाँ पे ग ग नंबर सरदार पूर्ण सिंह होगा, ठीक है। तीसरा ये सरदार पूर्ण सिंह, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी पे आ चुके हैं, यानी कि तीसरा नंबर क्वेश्चन है, क्या भूलूं क्या याद करूं आत्मकथा, ये क्वेश्चन 2020 में रिपीट किया है। सुमित्रा नंदन पंत की, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की, हरिवंश राय बच्चन, अज्ञेय जी की। जो भी बच्चे कह रहे हैं कि हरिवंश राय बच्चन की है, उन सभी का करेक्ट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ चुका है थर्टी वन, विशस्य विस्मोधम की गद्य विधा, ये क्वेश्चन 2020 में पूछा गया था। कहानी का, नाटक का, उपन्यास का, निबंध का। जो भी बच्चे कह रहे हैं कि नाटक है तो इसका सभी का करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ चुका है बत्तीस नंबर, अरे ये यावर रहेगा याद के लेखक कौन है? यशपाल, मुक्तिबोध, अज्ञेय जी का, नगेंद्र जी का। जो भी बच्चे कह रहे हैं कि अज्ञेय जी का है, उन सभी का करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे यहाँ पे तैंतीस नंबर, बाल भट्ट की आत्मकथा किस विधा की रचना है? बाल भट्ट की आत्मकथा किस विधा की रचना है? निबंध का, उपन्यास का, रेखा चित्र, आत्मकथा। उन देखिए जो भी बच्चे कह रहे हैं कि उपन्यास होगा <clears throat> उन सभी का करेक्ट हो गया। तो आज की इस मतलब इस सेशन में अभी लोग हम लोग मतलब गद्य साहित्य से केवल अभी तीस तैंतीस क्वेश्चन कर लिए। तैंतीस क्वेश्चन के बाद अब चलते हैं पद साहित्य में, मोस्ट इंपॉर्टेंट बता रहे हैं। देखिए यहाँ पर लिखा गया है पद साहित्य से टोटल आपको यहाँ पे अब तीस क्वेश्चन अभी बताएंगे। इसके बाद अभी चलेगा फिर जो बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछे जाने वाले क्वेश्चन हैं। रिपीट बहुत ज़रूरी है, दो तीन बार पढ़ेंगे आपको दिमाग में सेट हो जाएगा मेमोरी की तरह, और आप बोर्ड एग्जाम में सीधे सीधे इसका आंसर करेक्ट करके आएंगे। यहाँ पर फर्स्ट नंबर पद साहित्य से कामायनी महाकाव्य में सर्गों की संख्या कितनी होती है? ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, आपको यहाँ पे सीधे आंसर बताएंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन देख सकते हैं 2020 बोर्ड एग्जाम में सोलह, उन्नीस में, चौदह में, चौदह, तेरह, मतलब इतने बार पूछा गया है। तो इसमें देखिए कामायनी महाकाव्य में सर्गों की संख्या पंद्रह होती है। याद रखिए केवल आंसर क्वेश्चन आते ही इसका आंसर याद होना चाहिए, तभी बहुविकल्पी में ऑप्शन करेक्ट कर पाएंगे। इसके बाद सेकेंड नंबर क्वेश्चन, तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष, तार सप्तक का जो प्रकाशन वर्ष हुआ था वो उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में, यानी ख नंबर ऑप्शन क्या है तो इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। तीसरा नंबर, रीत, रीति मुक्त काव्य के रचनाकार कवि है। इस तरीके का क्वेश्चन पूछा जाएगा, ध्यान से देखिएगा। रीति मुक्त काव्य के रचनाकार कवि हैं, ये क्वेश्चन 2020 में 15 में 14 13 इतने बार पूछा गया है। भूषण है, घनानंद है, बिहारी है, बोध ठाकुर है। इसमें दो क्वेश्चन मतलब दो ऑप्शन सही दिख रहा है, कौन कौन सा, एक ख नंबर और एक घ नंबर। ख नंबर यानी घनानंद दिख रहा है और एक बोध ठाकुर। तो आपको बोर्ड एग्जाम में इसमें दो दिख रहा है ना, तो बाई मिसप्रिंट हुआ है, बट बोर्ड एग्जाम में एक ही आंसर देखने को मिलेगा। घनानंद दे देगा नहीं तो बोध ठाकुर दे देगा, तो आप इसमें से दोनों सही है, ठीक है। लेकिन पेपर में दो ऑप्शन कोई भी सही नहीं हो सकते, एक ही होगा, बट आप अच्छे से तैयारी करके रखिएगा।
फोर नंबर, सुमित्रा नंदन पंत को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस किस विधा की रचना है? ध्यान समझिएगा, ये क्वेश्चन 2020 बोर्ड एग्जाम 18, 17, 15, 13 में पूछा गया था कि सुमित्रा नंदन पंत को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस विधा की रचना है? लोकायत, युगांत, यहाँ पे कला चांद, कला और बूढ़ा चांद, चिदम्बरा। यानी कि चार नंबर जो क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर जो भी बच्चे करें चिदम्बरा होगा, <clears throat> उन सबका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव नंबर पे आ चुके हैं, ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि प्रमुख कवि कौन माने जाते हैं? ये क्वेश्चन 2020 में 13 में पूछा गया था कि ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रमुख शाखा के प्रतिनिधि प्रमुख कवि तुलसीदास, सूरदास, नाभादास, नंददास, कबीरदास। तो ध्यान समझिएगा, जो भी बच्चे को मालूम है कि हाँ कबीरदास जी हैं, उन सभी का सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ चुका है सिक्स नंबर, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है। चलिए 20 में पूछा गया क्वेश्चन था, 2020 पेपर में पूछा था। वैदेही वनवास, प्रिय प्रवास, साकेत, यहाँ पे ग्राम भी। जो भी बच्चे कह रहे हैं इसका करेक्ट आंसर कि हाँ मतलब प्रिय प्रवास होगा, प्रिय प्रवास वही सभी सही है सभी बच्चे का। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से देखते ही उड़ा देंगे क्वेश्चन सात नंबर, तीसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष बताइए। ये क्वेश्चन 2020 में 14 में 17 मतलब 17 14 12 इतना पूछा गया। तो उन्नीस सौ उनचास में मैं इस क्वेश्चन को कई बार भी करा चुका हूँ, ठीक है, अभी भी क्वेश्चन पेपर में मैं बताया था इस क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन देखिए आठ नंबर, रामधारी सिंह दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है, किस क्षेत्र में मिला है? कुरुक्षेत्र में, रश्मिरथी पर, उर्वशी पर, हुंकार पर। यानी कि जो भी बच्चे कह रहे हैं कि इसका हो जाएगा उर्वशी पर मिला है रामधारी सिंह दिनकर जी को ज्ञानपीठ पुरस्कार, उन सब का करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास नाइन नंबर आ चुका है कि हिंदी का प्रथम कवि माना जाता है, कौन माना जाता है? शरभप्पा, सरहप्पा, लुईपा, कहप्पा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा Sarahappa. Okay, Sarahappa right is the answer. इसके बाद दसवां नंबर क्वेश्चन, किस कवि को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला? चलिए नहीं मिलने वाले की बात करेंगे, यहाँ पे ऑप्शन बिना पढ़े नहीं जवाब बताएंगे। रामधारी सिंह दिनकर, सुमित्रा नंदन पंत, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा। दसवां नंबर क्वेश्चन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जयशंकर प्रसाद, यानी इनको ही ज्ञानपीठ पुरस्कार <clears throat> नहीं मिला है। इसके बाद ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन पे आ चुके हैं, हिंदी साहित्य के <clears throat> किस काल के पूर्व मध्यकाल कहा जाता है? ये क्वेश्चन 2020 में 18 में पूछा गया। आदिकाल को, भक्ति काल को, रीति रीति काल को, आधुनिकता काल को। जितने भी बच्चे कह रहे हैं कि इसका भक्ति काल होगा आंसर, सभी का करेक्ट आंसर सही सही याद किए हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे बारह नंबर, कितनी नावों में कितनी बार काव्य कृति है किसकी? ये क्वेश्चन 2020 18 16 में पूछा गया था। सच्चिदानंदन, हीरानंदन, हरिवंश राय बच्चन, गिरिज गिरिजराज मतलब गिरिजा कुमार माथुर, सुमित्रा नंदन पंत। बाई बारह नंबर जो क्वेश्चन है इसमें जो भी बच्चे कर रहे हैं पहला है यानी सच्चिदानंदन, हीरानंदन व सायन, इन सब का करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी नंबर, तेरह नंबर, हरी घास पर क्षणभर कृति निम्नलिखित में से किसकी है? भवानी प्रसाद मौर्य जी का, बालकृष्ण भट्ट, बालकृष्ण शर्मा जी का, अज्ञेय जी का, नागार्जुन का। यहाँ पे तेरह नंबर जो क्वेश्चन है इसका बच्चे करें अगे, उन सभी का करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। यहाँ पे चौदह नंबर, अष्ट छाप के कवि नहीं है, यहाँ पे कवि नहीं है, ये क्वेश्चन 2020 में पूछा गया। परमानंद परमानंद दास यहाँ पे दिया है, गोविंद गोविंद स्वामी गोस्वामी, ईश्वर दास, नंद नंददास। इसमें से कौन सा करेक्ट ऑप्शन होगा? यानी कि ईश्वर दास। जितने भी मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ तिरानवे क्वेश्चन को तैयार कर लेते हैं तो दस नंबर कोई नहीं रोकेगा, कंफर्म कर रहा हूँ। पूरा अच्छे से तैयार कीजिए, काफ़ी मेहनत के बाद इसको तैयार किया गया है तो आप समझ सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से एक चंपू काव्य है। चंपू काव्य ये क्वेश्चन 2020 में पूछा गया था। पंचवटी, द्वापर, यशोधरा, सिद्धराज। इसका करेक्ट आंसर जो भी बच्चे कह रहे हैं कि यशोधरा होगा, उन सबका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन सोलह नंबर, विनय पत्रिका किस काल की रचना है? ये क्वेश्चन भी 2020 में पूछा है। आदिकाल की, मुक्ति काल की, रीति काल की, आधुनिक काल की। जो भी बच्चे कह रहे हैं कि इसका करेक्ट आंसर मनी मुक्ति काल होगा, सभी का करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ चुका है, ध्यान से थोड़ा सा देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन में। अभी तो क्वेश्चन हम आपको बताएंगे, लेकिन आपको तैयारी इसको अच्छे से कर ही लेना है। चलिए यहाँ पे सत्रह नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर की रचना है, ये क्वेश्चन 2020 में पूछा है। इसका करेक्ट आंसर पृथ्वी पुत्र होगा कि परशुराम की प्रतीक्षा होगा, ऐसा कोई घर नहीं आपने देखा, स्वर्ण किरण। जो भी बच्चे करें परशुराम की प्रतीक्षा, उन सभी का सही है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं अठारह नंबर। लिखा है इसमें कि हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है, 2020 में पूछा गया क्वेश्चन। रामचरितमानस पद्मावत को, पृथ्वीराज रासो को, रामचंद्रिका को। जो भी बच्चे कह रहे हैं ये हिंदी का प्रथम महा महाकाव्य मतलब कि पृथ्वीराज रासो को माना जाता है, सभी का करेक्ट है। इसके बाद ही आगे क्वेश्चन देखेंगे। कह रहे कि निम्न में से मैथिली शरण जी की रचना है। चलिए पढ़िए। आंगन के पार द्वार अंग, युगावाणी, परशुराम की प्रतीक्षा, यानी कि अंग जो बच्चे कह रहे हैं उन सब का सही है। ये क्वेश्चन 2020 में पूछा गया था, सारे के सारे क्वेश्चन 2020 में रिपीट किए गए हैं। दो बीसवां नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्न में से जयशंकर प्रसाद की काव्य कृति है इत्यलम, अनामिका, द्वापर, चित्रधारा। जो भी बच्चे कह रहे हैं इसका करेक्ट आंसर यानी चित्रधारा होगा, सभी का करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि इक्कीस नंबर, राम की शक्ति पूजा कविता के रचयिता कौन माने जाते हैं? जयशंकर प्रसाद, मैथिली शरणगुप्त, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, अज्ञेय जी। जो भी कह रहे हैं कि इसका सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी होगा, सबका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन बाईस नंबर पे ध्यान दीजिएगा। सुमित्रा नंदन पंत सुकुमार कवि है, प्रकृत के, आशा के, श्रद्धा के, इंडा के, प्रकृत के करेक्ट है, प्रकृत ऑप्शन जो भी बच्चे कह रहे हैं सबका सही है। यहाँ पे देखिए तेईस नंबर क्वेश्चन, कामायनी के प्रथम सर्ग का नाम बताइए। तो चिंता होगा, आशा होगा, श्रद्धा होगा, इंडा होगा, यानी कि चिंता होगा। जो भी बच्चे कह रहे हैं इसका करेक्ट आंसर चिंता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, 24 नंबर, पृथ्वीराज रासो का रचनाकाल है वीरगा वीरा वीरागाथा काल, यहाँ पर भक्ति काल, रीतिकाल, आधुनिक काल। जो भी बच्चे कह रहे हैं इसका करेक्ट आंसर क होगा, यानी कि वीरगाथा काल, उन सब का करेक्ट है। ये सभी क्वेश्चन 2020 में पूछे गए हैं, आप देख भी सकते हैं सन लिखा गया है। 25 नंबर, नई कविता किस युग की रचना है? यमा के, खुशबू के शिलालेख, प्रलय सृजन, पूर्वा। तो जो भी बच्चे कह रहे हैं इसका करेक्ट आंसर यानी कि खुशबू के शिलालेख होगा, सबका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन 26 नंबर पे आ चुके हैं। चुभते चौबते के रचनाकार कौन है? सुमित्रा नंदन पंत, भारतेंदु हरिश्चंद्र, मैथिली शरण गुप्त, अयोध्या सिंह उपाध्याय, हरिऔध जी। जो भी बच्चे कह रहे हैं इसका करेक्ट आंसर हरि उपा मतलब उपाध्याय श्री हौद जी हैं, उनका सबका सही है, अयोध्या श्री उपाध्याय जी। अब इसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर 27 को देखेंगे। क्या लिखा है कि सूफी काव्य धारा के कवि कौन है? ये क्वेश्चन 2020 में और 19 में भी पूछा गया है और 22 में आने का चांस बन गया है। सूफी काव्य धारा के कवि रसखान जी, रहीम जी, जायसी जी हैं, नानक जी हैं। कौन सा करेक्ट आंसर होगा? जो भी बच्चे कह रहे हैं कि जायसी जी हैं, उन सभी का करेक्ट है। ठीक है, यहाँ पे 28 नंबर क्वेश्चन का ध्यान से देखिएगा और सही आंसर कीजिएगा। यमा रचना है, ये क्वेश्चन 2019 में पूछा गया था। जयशंकर प्रसाद जी की, महादेवी वर्मा जी की, अज्ञेय जी की, सुमित्रा नंदन पंत जी की। जो भी बच्चे कह रहे हैं कि इसका मतलब महादेवी वर्मा जी का है, सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने आ चुका है 29 नंबर, कामायनी किस युग की रचना है? ये क्वेश्चन 2019 में पूछा गया था। कामायनी किस युग की रचना है? द्विवेदी युग, छेवादोत्तर युग काल का, छेवादी काल का, भारतेंदु काल का। जो भी बच्चे कह रहे हैं 29 नंबर का कि ग होगा यानी छेवादी युग, सभी का सही है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन 30 नंबर। अब इसके बाद हम चलेंगे और क्वेश्चन थोड़ा सा मतलब कि और 30 क्वेश्चन करने हैं बस। प्रिय प्रवास काव्य कृति का मुख्य रस क्या है? ये क्वेश्चन 2019 में पिच मतलब पूछा गया है। संयोग श्रृंगार, करुण का, वियोग श्रृंगार, शांत का। कौन सा ऑप्शन सही है? आप कमेंट बॉक्स में रिप्लाई दीजिए। वियोग श्रृंगार जो कह रहे हैं उन सब का करेक्ट हो गया। अब आ गया है फिर यहाँ पे देखिए तीस महत्वपूर्ण प्रश्न बहुविकल्पी, मतलब टोटल आपको तिरानवे में से अभी तो हम लोग तिरसठ क्वेश्चन कर चुके हैं और तीस ही बचा है। इसको अगर लगाकर फाइनल में आप बताते हैं कि तिरानवे में से मैंने कितना किया सही, तो मैं ये बता सकता हूँ कि आप बोर्ड एग्जाम में कितना अचीव कर लेंगे, क्योंकि मैं सभी ऑफलाइन भी बच्चों को पढ़ाते हैं। तो देखिए ये पार्ट दूसरा है, पार्ट जो है दूसरा है, इसको कंबाइन किया गया है। इसमें बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि सर एक ही वीडियो में सभी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, तो चलिए देखते हैं, सभी क्वेश्चन कर ही लिए हैं, आज ही कर लीजिए दस नंबर फाइनल, तो अंत तक बने रहिए। और चलिए इसमें भी सबसे पहले नंबर ये क्वेश्चन जो है आपका गद्य खंड, मतलब कि पाँच नंबर पहला क्वेश्चन से आएगा, उसमें से अभी पंद्रह क्वेश्चन करेंगे, मतलब गद्य साहित्य से। चलिए, नमक का दरोगा के कहानीकार, चलिए नमक के दरोगा के कहानीकार कौन है? जैनेन्द्र कुमार जी, जयशंकर प्रसाद जी, महादेव वर्मा जी, प्रेमचंद्र जी। यानी कि जो भी बच्चे इसका करेक्ट आंसर अभी याद किए हैं ना, सभी लोग बताइएगा। यानी घ नंबर जो कह रहे हैं प्रेमचंद्र, उन सभी का करेक्ट है, यानी कि Premchandra ji. Okay, next question की तरफ बढ़ेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेकंड आ चुका है, सरस्वती किस युग की पत्रिका है? तो शुक्ल युग की, भारतेंदु युग की, द्विवेदी युग की, शुक्लोत्तर युग। जो भी बच्चे कह रहे हैं कि द्विवेदी युग की है, सबका करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, थर्ड नंबर क्वेश्चन, इसमें से मतलब तीस में से थर्ड नंबर पे चले हैं ना। पथ के साथी किस विधा की पुस्तक है? तो संस्मरण की, रेखा चित्र की, जीवनी की, आत्मकथा। तीन नंबर क्वेश्चन का जो भी बच्चे कह रहे हैं कि संस्मरण होगा, क नंबर ऑप्शन संस्मरण, उन सभी का करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सम्मुख पर है, देखिए चार नंबर, डायरी विधा का प्रारंभ किस युग में किया गया था? भारतेंदु युग में, द्विवेदी युग में, छायावादोत्तर युग में, शुक्ल युग में। यानी कि डायरी का, डायरी जो विधा है इसका प्रारंभ किस युग में किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर जो कह रहे हैं बच्चे छायावादोत्तर युग, उन सभी का राइट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, क्या लिखा है कि मर्यादा पत्रिका का संपादन किया गया किस, मतलब किसके द्वारा? जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा, संपूर्णानंद जी के द्वारा, महावीर प्रसाद द्विवेदी आगे जी के द्वारा। जो भी बच्चे कह रहे हैं कि इसका संपूर्णानंद जी के द्वारा किया गया है, ख नंबर ऑप्शन बता रहे हैं, करेक्ट है आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है सिक्स नंबर, ध्यान से पढ़िएगा इसको। <clears throat> गुनाहों के देवता के लेखक कौन है? तो धर्मवीर भारती जी हैं कि हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं कि मोहन राकेश जी हैं कि जयशंकर प्रसाद जी। सिक्स नंबर क्वेश्चन का जो बच्चे कह रहे हैं कि धर्मवीर भारती हैं, उनका right answer. Okay, next question आपके सामने आ चुका है। यहाँ पे देखिए, अशोक के फूल रचना विधा है, अभी मैंने पढ़ाया इसको, कविता है कि रेखा चित्र है कि निबंध है कि कहानी है। जो भी बच्चे कह रहे हैं कि इसका करेक्ट आंसर निबंध होगा, ये एक निबंध है, सबका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आठ नंबर, जयशंकर प्रसाद का नाटक है कौन सा? ध्रुव स्वामिनी है कि ध्रुव, ध्रुव देवी है कि ध्रुवा है कि कौमु, कमो, कमोही महोत्सव है। चलिए चारों ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन सही है आप ध्यान से समझिएगा। ध्रुव स्वामिनी जो कह रहे हैं सही है, सभी का सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास नाइन नंबर आ चुका है, आवारा मसीहा के लेखक कौन है? आवारा मसीहा जो है उसके लेखक कौन है? कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर जी, प्रभाकर मिश्र जी, विष्णु प्रभाकर जी, लक्ष्मी नारायण मिश्र जी। यानी कि नौ नंबर क्वेश्चन का आंसर रिपीट कीजिए। जो बच्चे कह रहे हैं कि विष्णु प्रभाकर होगा, उन सबों का सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दस नंबर क्वेश्चन पे आ चुके हैं। यहाँ पे देखिए ध्रुव स्वामिनी की रचना विधा है। ध्रुव स्वामिनी जो है इसके रचना विधा कौन है? एकांकी होगा, जीवनी होगा कि नाटक होगा कि यहाँ पे उपन्यास? चारों ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन सही है? जो बच्चे कह रहे हैं ग यानी नाटक, उन सभी का करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ चुका है यहाँ पे ग्यारह नंबर, अंधेर नगरी के रचनाकार कौन है? अंधेर नगरी जो है इसके रचनाकार कौन है? प्रताप नारायण मिश्र जी, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी, हरि कृष्ण प्रेमी जी, राम कुमार वर्मा जी। ग्यारह नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बताइए। जो कह रहे हैं कि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी क्या है, यानी ख नंबर ऑप्शन बता रहे हैं, उन सभी का करेक्ट हो गया। यहाँ पे अब हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर कितना, तो बारह पे। सही जवाब दीजिएगा बारह नंबर क्वेश्चन का। मोहन राकेश रचनाकार है। मोहन राकेश जो हैं किसका रचनाकार हैं, किसके किसके रचनाकार हैं? चलिए, भारतेंदु युग के, द्विवेदी युग के, शुक्ल युग के, छवादोत्तर युग, सॉरी शुक्ल युग के, शुक्लोत्तर युग के, यानी कि बारह नंबर क्वेश्चन का जो बच्चे कह रहे हैं कि घ होगा शुक्लयोत्तर युग के, उन सभी का करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन चलें। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ चुका है यहाँ पे तेरह नंबर कि निंदा रस रचना है किसका है? हजारी प्रसाद द्विवेदी, प्रेमचंद जी की, हरिशंकर परसाई जी का, जैनेन्द्र कुमार जी का। यानी कि जो भी बच्चे कह रहे हैं कि ये होगा हरिशंकर परसाई जी का, उन सभी का राइट आंसर है। आगे चलें, ध्यान से देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश कीजिएगा कि मधुआ किस विधा की रचना है? मधुआ जो है किस विधा की रचना है? रेखा चित्र की, कहानी की, आत्मकथा, संस्मरण। यानी कि जो बच्चे कह रहे हैं कि इसका करेक्ट कहानी होगा, कहानी का आंसर होगा, वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे फिफ्टी नंबर, परीक्षा गुरु रचना विधा है किसकी है? कहानी की, कि उपन्यास की, कि नाटक की, कि जीवनी की? इसका करेक्ट आंसर जो भी बच्चे कह रहे हैं उपन्यास का, उन सभी का राइट आंसर होगा। चलिए अब तो हम लोग गद्य साहित्य से क्वेश्चन पंद्रह करा दिए हैं, इसके बाद आप पद्य साहित्य से आते हैं। ये है आपका सबसे महत्वपूर्ण पद्य साहित्य का, और पंद्रह क्वेश्चन बचा है, टोटल पंद्रह ही क्वेश्चन बचे हैं और हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा, इसको सभी को तैयार कर लेना है। चलिए हाँ, यहाँ पे देखिए एक नंबर क्वेश्चन, और जो भी बच्चे चाहते हैं इसका पीडीएफ लेना ना, तो पीडीएफ के लेने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में जाना होगा, टेलीग्राम ज्वाइन करना होगा, वहाँ पे सेंड करेंगे तिरानवे क्वेश्चन का आंसर सहित, है ना। और जो भी बच्चे मेरा सेकंड चैनल लिंक नहीं सब्सक्राइब किए हैं, उन चैनल का लिंक दे दिया हूँ, जाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन को थोड़ा सा पंद्रह क्वेश्चन है, इसको भी देख लेते हैं। फर्स्ट नंबर, नदी के द्वीप के रचनाकार कौन है? अज्ञेय जी हैं, नगेंद्र जी हैं, कृष्णदास जी हैं, भीष्म साहनी। इसका पहला का क्वेश्चन कौन से बच्चे बता रहे हैं कि अज्ञेय जी हैं, उन सभी का करेक्ट हो गया। पहला का क जो बता, बता रहे हैं उन सभी का सही है। सेकंड नंबर क्वेश्चन देखेंगे, साकेत जो है महाकाव्य के रचयिता है। साकेत जो है महाकाव्य है, इसके रचयिता कौन है? तुलसीदास, निराला जी, दिनकर जी कि मैथिली शरण जी की। जो भी बच्चे कह रहे हैं कि इसका करेक्ट आंसर मैथिली शरण गुप्त होगा, उन सब का राइट आंसर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ चुका है third number. Third number question इसमें क्या लिखा है, काला और बूढ़ा चांद के रचनाकार कौन है? काला और बूढ़ा जो चांद है इसके रचनाकार कौन है? यहाँ पे जयशंकर प्रसाद जी, गिरज गिरिजा कुमार माथुर जी, हरिवंश राय बच्चन, सुमित्रा नंदन पंत। इसका करेक्ट आंसर जो भी बच्चे बताए रहे हैं कि हाँ तीन नंबर जो क्वेश्चन है काला और बूढ़ा चांद, इसका करेक्ट आंसर घ सुमित्रा नंदन पंत, उन सभी का सही है। यहाँ से क्वेश्चन तो क्रम चेंज हो चुका है, तीन के बाद चार नहीं मिल पाया, पांचवा पे आ चुके हैं, तो इसके लिए मिस हुआ है, उससे कोई मतलब नहीं, क्वेश्चन का आंसर आपको मालूम होना चाहिए बस। फाइव नंबर क्वेश्चन पे हम चले आए हैं, ध्यान से देखिएगा। यहाँ से देखेंगे पांचवा नंबर जो क्वेश्चन है, फर्स्ट नंबर यानी पांचवा, उर्वशी रचना है। उर्वशी किसकी रचना है? जयशंकर प्रसाद जी की, रामधारी सिंह दिनकर, सूरदास जी की, महादेवी वर्मा जी की। इसका पांचवा का जो भी बच्चे कह रहे हैं कि रामधारी सिंह दिनकर होगा, उन सभी का right answer. Okay, next question six number पे आ चुके हैं, कवि कुल कल्पतारू यानी कवि कुल कल्पतरु रचना है। ये मतीराम की, कुलपति यानी कुलपति मिश्रा जी की, चिंतामणि की, भूषण जी की। तो इसमें से सिक्स नंबर का क्वेश्चन जो बच्चे करें कि यानी कुलपति, कुलपति मिश्रा होगा, यानी ख नंबर सबका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है सात नंबर, क्या लिखा गया है कि गोस्वामी तुलसीदास के बचपन का नाम क्या था? तो तुकाराम, आत्माराम, सीताराम, राम बोला। जो बच्चे कह रहे हैं कि राम बोला था, घ नंबर, उन सभी का सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलें, सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन आपको फास्ट क्विक रिवीजन करा रहे हैं तो तैयारी कर लेना है। पूरा क्वेश्चन बताइएगा लास्ट में कितना किए हैं, तिरानवे क्वेश्चन इसमें से कितना सही किए हैं। चलिए, पृथ्वीराज रासो के रचनाकार हैं, पृथ्वीराज रासो के रचनाकार तुलसीदास, दलपत विजय, चंदबरदाई, विद्यापति। कौन सही है? आठवां नंबर क्वेश्चन का जो बच्चे कह रहे हैं कि चंदबरदाई होगा, सभी का करेक्ट हो गया। लो करेक्ट तो करते जा रहे हो, कितने तैयारी कर लिए हो, बहुत ही बेस्ट। जितने भी मैं इस चैनल पे तैयारी कर रहा हूँ सभी का तैयारी अच्छी हुआ होगा। चलिए नौ नंबर क्वेश्चन का ध्यान देखिए, तार सप्तक के प्रवर्तक कौन है? दिनकर जी हैं कि अज्ञेय जी हैं, निराला जी, मुक्ति बोध। यानी जो बच्चे कह रहे हैं कि इसमें अज्ञेय जी हैं, उन सभी का सही है। ओके, चलिए थोड़ा थोड़ा सस्पिशन में डाल देते हैं तो आप लोगों को तो टेंशन मत लीजिए। दस नंबर देखिए, कामायनी महाकाव्य में सर्गों की संख्या कितनी होती है? तो कामायनी महाकाव्य में सर्गों की संख्या अभी मैंने पढ़ाया था, पंद्रह होता है, याद रखिएगा। इसके बाद अगले क्वेश्चन ग्यारह नंबर, राम भक्ति सखा के कवि नहीं है तुलसीदास, अग्रदास, चतुर्भुज दास, नाभादास। जो बच्चे कह रहे हैं इसमें कि चतुर्भुज दास होगा नहीं, यही है सही, तो उनका सही है।
आगे क्वेश्चन आपके आ चुका है, यानी कि ग्यारह नंबर क्वेश्चन, ग्यारह नंबर है ना, दस नहीं बारह है, बारह नंबर क्वेश्चन पे आ चुके हैं हम लोग। हिंदी का प्रथम कवि माना जाता है किसको? गोरखनाथ को, चंदबरदाई को, जगनिक को, सरहप्पा को। सरहप्पा जो कह रहे हैं ना, सभी का करेक्ट हो गया। आगे चलेंगे और क्वेश्चन तीन बच्चे हैं, तीनों के बाद आपसे हम पूछेंगे कितने क्वेश्चन सही किए हैं, ठीक है। PDF वगैरह की भी बात कर लेंगे। तेरह नंबर, अमीर खुसरो रचना के लेखक रचनाकार कौन है? राहुल बेल, खालिम बारी, पाहुड़ दोहा, भविष्य तक कहा। इसका करेक्ट आंसर जो भी बच्चे को मालूम है बताइए। इसका करेक्ट आंसर खालिक बारी जो कह रहे हैं, ख नंबर खालिक बारी, उसका करेक्ट हो गया। लो, इसके बाद अगला क्वेश्चन आपके पास फोर्टी नंबर, बिहारी सतसई में दोहों की संख्या कितनी होती है? सात सौ की, सात सौ तेरह की, सात सौ उन्नीस की, सात सौ चौबीस। जो भी बच्चे कह रहे हैं कि सात सौ तेरह होती है, लो सात सौ तेरह उन सब का सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन चलें, आप पंद्रह नंबर आपके पास आ चुका है, काफ़ी मोस्ट इम्पोर्टेंट, आंसू के रचनाकार कौन है? आंसू जो है इसके रचनाकार कौन है? महादेवी वर्मा, जयशंकर प्रसाद, प्रेम चंद्र जी, अगे जी। चलिए प्रेमचंद्र नहीं, जयशंकर प्रसाद जो जो बच्चे बता रहे हैं उन सब का सही है। आप बताइए फाइनल आपने नोट किया होगा कि तिरानवे क्वेश्चंस में से आपने कितने सही किया है, कितने गलती किया है, क्योंकि 24 मार्च को आपका पेपर है तो 10 नंबर अचीव करना है। अगर जितनी भी गलतियां किए हैं तो इस वीडियो को दो बार देखिए, तीन बार देखिए, आपका 100% 10 नंबर तैयार। ओके, वीडियो को जो भी बच्चे अभी तक लाइक नहीं किए हैं लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर लीजिए ताकि आपको कोई भी वीडियो मिस ना हो, क्योंकि यहाँ पे ऑल सब्जेक्ट यानी सभी सब्जेक्ट की भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, हिंदी, गणित सब की तैयारी कराई जाएगा। जो भी बच्चे इसका PDF अगर तिरानवे क्वेश्चन का नहीं ले, लिए हैं, लेना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, टेलीग्राम लिखा होगा, लिंक पर ज्वाइन होइए। अगर ज्वाइन है तो तुरंत ही सेंड कर रहे हैं हम, वहाँ पर जाकर के डाउनलोड कर लीजिएगा। और जो भी बच्चे अभी तक चैनल को मेरे सेकंड वाला को नहीं सब्सक्राइब किया कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.